प्रभातखाबर.ड़ कॉम विश्वास वही रवतार नहीं पित्री पक्ष में तरपन स्राध योग पिंडदान क्यों किया जाता है आए जानते हैं इस वीडियो के माध्धम से नमस्कार बैखुड अप्टर स्रीपती त्रपाथी गरोण पुरान के अरुशार सेकडो करोण कल बीत जाने पर भी बिना भोग किये कर्ब फल का नास नहीं होता और जब तक वह पापी जीव या तनाओं का भोग नहीं कर लेता तब तक उसे मनुष्य शरीर भी प्राप्त नहीं होता है इसलिए पुत्र को चाहिए कि वह दस दिनों तर प्रती दीन पिंडदान करें स्री गरोण पुराण में लिखा है प्रत्य हम ते विभाज जन ते चतुर भागई खगो तमहा मतलब वेपिंड प्रती दीन चार भागों में विभत्त होते हैं उनमें दो भाग तो प्रत के देह के पंच भूतों की पुष्टी के लिए होते हैं तीसरा भाग यमदूतों को प्राप्त होता है चोथे भाग से उस जीव को आहार है प्राप्त होता है भागम भाग द्वयम तुदे हस्या उस्टिदम भूत पंचके रित्यम यमदूतानाम चतुर्थम शोप जीवती नौ रात दिनों में पिंड को प्राप्त करके प्रेत का सरीर बन जाता है और दस्वे दिन उसमें बल की प्राप्ती होती है अहो रात रैस्चनव भी प्रेताह पिंड मवापनुयात मृत भ्यक्ति के देह के जल जाने पर पिंड के द्वारा पुनह एक हाथ लंबा शरीर प्राप्त होता है जिसके द्वारा वह प्राणी यम लोग के रास्ते में शुभ और अशुभ कर्मों के अपने फल को भोगता है पहले दीन जो पिंड दिया जाता है उससे उसका सीर बनता है दूसरे दीन पिंड देने से ग्रीवा मतलब गर्दन मनता है और असकंद कंधे तथा तीसरे पिंड से ख्रीदय मनता है चोथे पिंड से प्रिष्ट भाग बनता है मतलब पीठ बनता है पाचवे पिंड दान से नाभी बनता है चठे तथा साथवे पिंड दान से क्रमशह कटी मतलब कमर बनता है इस प्रकार नौ पिंडों से देह को प्राप्त करके दस्वे पिंड से उसकी छुदा और त्रिशा भूख प्यास ये दोनों जागरित होती है इस पिंड सरीर को प्राप्त करके भूख और प्यास से पिडित जीव 11 तथा 12 दिन घोजन करता है प्रतमेहनी यह पिंडस स्तेन मुर्धा प्रजायते गृवा असकंधाव दुतियेना तृतिया घृदयम भवेत चतुर्थेना भवेत प्रिष्टम पंचाना भिरेवचा खस्टेचा सप्तमेचैवा कटी गुष्यम प्रजायते उरूचास्ट मेचैवा जान्वंगनी नौमेत था नौभिर देह मासध्य दस्मेगनी छुदा त्रिड़ा पिंडजम देह मास्त्रित्य छुदा ब्रिष्टस त्रिशार दितह एकादसम द्वादसम चा प्रेतो भूगते द्विनर्दयम तेरहवे दिन यमदूतों के द्वारा बंदय की तरह बंधा हुआ वह प्राणी अकेला उस यमवार्ग में जाता है मार्ग से मिलने वाली बैतरणी को छोड़ कर यम लोग के मार्ग की दूरी का प्रमाण 86 हजजार योजन है अब कुछ लोग कहते हैं कि यह मार्ग और यह क्रिया किसने देखी है किसने देखा यह मार्ग आपके पास कोई प्रमाण है क्या इरदेव जी बिलकुल हमारे पास है इसका सास्त्र प्रमाण है आपके वाल प्रत्यक्ष को ही प्रमाण मानते हैं जो बैदिक काल एक प्रत्यक्ष की ही प्रमान नहीं मानते अपने चह प्रमान हैं जिसमें आपको बता दे कि प्रत्यक्ष अनुमान उपमान अर्थाप्ति अनुपलब्धी और शब्र सास्त्र प्रमान क्यों मानने करें कारण कि सास्त्र प्रमान बैदिक धर्म का यह आधार है हम नहीं स्रीमद भागवत अर्थाग स्री कृष्ट जो है इसका प्रमान पत्र देते हैं क्या करना है क्या नहीं उसके लिए हमारे हां सास्त्र ही प्रमान है जो लोग नासा को प्रमान मानते हैं वे ध्यान रखें कि हमारे पुर्वज हमारे जो शंत्र थे तुलसीदाश्जी महराजी ने इन्हीं सास्त्रों के अनुशार प्रिथिवी से चंद्रमा की दूरी लिख दी तब तक नासा का नाम भी नहीं था। आप सब यूही बने रहें मिलते हैं अगले वीडियोज के साथ तब तक के लिए नमस्कार।